व्यापारी मनीष गुप्ता की हत्या के बाद पूरे प्रदेश में रोष है और आज अखिलेश यादव पीड़ित परिजनों से भी मुलाकात करने पहुँचे थे। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और सांसद जगदंबिका पाल जी मौजूद हैं। पाल साहब, घटना अपने आप में बहुत बड़ा है और व्यापारी वर्गों में खासतौर पे रोष है और जिस तरह की बातें की जाती थी कानून को लेकर कि किसी को बख्शा नहीं जाएगा, कुछ घटना नहीं होगी, और इतना बड़ा घटना हो जाता है।
ये घटना बहुत ही दुखद है, दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन आज उस घटना को लेकर के जिस तरह से राजनीति की जा रही है, इस तरह की घटना पे राजनीति नहीं होनी चाहिए। जब UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने उन छह कॉप्स को जो दोषी हैं उनको तत्काल निलंबित करने की कार्रवाई किया है और उन छह के खिलाफ 302 में एफआईआर दर्ज करा दिया है, तो निश्चित तौर से ये दोषी लोगों के खिलाफ मतलब इससे कठोर कार्रवाई नहीं हो सकती। और आगे निश्चित तौर से 302 के मुलजिम होने के बाद तो इनकी कार्रवाई भी होगी, सजा भी उनकी होगी। और आखिर सपा बसपा जो आज कह रही है, उनकी सरकार में जिस तरह से थाने में लोगों की हत्या हो जाती थी, डाक बंगले में एक्सीडेंट की हो जाती थी, मुकदमे तक नहीं लिखे जाते थे। आज योगी आदित्यनाथ जी का किसी भी क्राइम के प्रति जीरो टॉलरेंस है। और आज चाहे ये घटना दुर्भाग्यपूर्ण सिपाहियों के द्वारा या पुलिस के द्वारा हुई है और उसमें 302 का मुकदमा कायम हुआ है, इससे
पर सर, गोरखपुर से खुद मुख्यमंत्री आते हैं और गोरखपुर की बार बार बात होती है, गोरखपुर मॉडल की बात होती है, लॉ एंड ऑर्डर की बात होती है और इस तरह की घटना गोरखपुर में ही हो रही है।
आज भी आप देख लें नेशनल क्राइम ब्यूरो रिपोर्ट की कि आज पूरे साढ़े चार साल में कोई दंगा नहीं हुआ। हत्याओं में भी आज 35% की कमी आई है। आज सारे अपराधों में गिरावट आई है। इसीलिए आई है कि साढ़े चार वर्षों में UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपराधियों पे एक जीरो टॉलरेंस की नीति रखी है। या तो वो जेल में है या तो प्रदेश के बाहर हैं। और अगर इस तरह से कहीं कोई दुर्भाग्यपूर्ण घटना तो इस तरह की कार्रवाई हो रही कि फिर दोबारा इस तरह की घटना करनी।
पर अखिलेश यादव तो कह रहे हैं अपराध यहाँ पे पुलिस खुद कर रही है, जनता को रक्षा नहीं दे रही है, व्यापारियों को रक्षा नहीं दे रही है पुलिस।
मैं तो ये कहूँगा कि कम से कम एक व्यापारी की हत्या हुई है, सरकार ने अगर इतनी सख्त कार्रवाई की है तो अब उस पर इनको राजनीति नहीं करनी चाहिए।
मायावती का भी बयान है, जांच की मांग कर रही है वो।
जांच की मांग तो तब होती जब कोई कार्रवाई नहीं होती। उन छह लोगों को तत्काल निलंबित कर दिया गया, तत्काल उनके खिलाफ 302 में मुकदमा कायम कर दिया गया। आगे इस पे कार्रवाई होगी।
एक दूसरा मुद्दा है सर शिवपाल सिंह यादव का। शिवपाल सिंह यादव एक अलग से मोर्चा बनाने की तैयारी कर रहे हैं जिसमें ओवैसी हैं, आज़ाद हैं और भी तमाम राजभर को लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक अलग फ्रंट बनाने की शिवपाल यादव कोशिश कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि उनको सफलता मिलेगी इस मोर्चे के बनाने के बाद और तमाम जो छोटे दल हैं उनको एक साथ लाने की कवायद जो कर रहे हैं?
देखिए, चुनाव आ गया तो आप देख रहे हैं कि कितने मोर्चे दिखाई पड़ रहे हैं।
कितनी पार्टियां सक्रिय हो गई हैं साढ़े चार वर्षों में। जिन पार्टियों का कहीं कोई वजूद नहीं था, आज वो भी बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं। कोविड में जब समाजवादी हो, बसपा हो, कांग्रेस के हो, उस वैश्विक चुनौती में उनके नेता केवल ट्वीट कर रहे थे, चाहे वो अखिलेश यादव हों, मायावती हों, प्रियंका हों वाड्रा। उस समय कोरोना के होने के बावजूद योगी आदित्यनाथ जी जिले जिले के लेवल वन के अस्पताल बना रहे थे, एक एक वार्ड में घूम रहे थे। पिछले दिनों बाढ़ में एक एक जनपदों में गए। तो साढ़े चार वर्षों में जिस तरीके से सरकार ने मतलब आगे आकर के काम किया है, तो अब ये कोई मोर्चे बने, अब वो तो आपस में अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़े। अब अगर शिवपाल ओवैसी का मोर्चा बन रहा है, ओवैसी कहते हैं हमारी सपा बसपा से बात हो रही है, तो अब किसकी किससे बात हो रही है? अखिलेश शिवपाल कहते हैं कि मेरी अखिलेश से बात ही नहीं होती है। तो अभी क्या होगा? यानी हम, हम तो सबका साथ सबका विकास की नीति पे चल रहे हैं और हम चुनाव गुड गवर्नेंस, और अगर साढ़े चार सालों में बत्तीस मेडिकल कॉलेज दिया योगी आदित्यनाथ की सरकार ने, जहां अखिलेश एक अपने आगरा के ताज एक्सप्रेस वे की बात करते हैं, आज Ganga express way, Purvanchal express way, defence corridor express way, link express way, इतने हाईवेज हम बना रहे हैं। आज तीन सौ इकहत्तर नए प्रोजेक्ट्स आ गए। कल भी बाराबंकी मुख्यमंत्री ने ब्रिटानिया का किया है। चार लाख अड़सठ हजार जो एमयू हुआ था इन्वेस्टर समिट में, उसमें दो लाख इकसठ हजार का ग्राउंड पे मतलब लेटर ऑफ इंडेंट जारी हो गया है। तीन सौ इकहत्तर प्रोजेक्ट मतलब ग्राउंड पे आ गए हैं। तो आज कोविड में जहां सबकी इकोनॉमी नीचे जा रही थी, कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा था, वहां चाइना के भी इन्वेस्टमेंट में या बाहर के इन्वेस्टमेंट के लिए यूपी मोस्ट फेवरेट डेस्टिनेशन था। ईज ऑफ डूइंग business में हम बारहवें रैंक पे थे, दूसरे पे आ गए। UTTAR PRADEsh की इकोनॉमी पांचवें रैंक पे थी, आज दूसरे रैंक पे आ गए। केंद्र की चौवालीस योजनाओं में हम अधिकांश नंबर एक पे आ गए हैं। तो आज UTTAR PRADEsh योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में एक नया UTTAR PRADEsh, एक आत्मनिर्भर UTTAR PRADEsh बन रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर BHARAT SAMACHar से बात करने के लिए। कैमरामैन रोहित के साथ रवि सर्राफ, BHARAT SAMACHar, दिल्ली।